नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Aditi's cuisine में। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त अदिति, लेकर आई हूं आपके लिए पालक पनीर की रेसिपी थोड़े अलग अंदाज में, जिससे इसका कुकिंग टाइम कम हो जाएगा और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा लजीज भी बनेगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सब्सक्राइब करें Aditi's cuisine चैनल को इस चैनल के लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए। इस रेसिपी के लिए हमने आधा केजी पालक लिया है। पालक को हमने धुल के फाइनली चॉप कर लिया है। 250 ग्राम पनीर लिए हैं, इनको हमने क्यूब्स में कट कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, इसको हमने चॉप कर लिया है। एक बड़े साइज़ का Onion लिया है, चार हरी मिर्चें ली हैं, एक टेबलस्पून Garlic लिया है, आधा टेबलस्पून Ginger लिया है, इसको हमने क्रश कर लिया है। हमने एक कढ़ाई लिया है, उसको मीडियम हीट किया है, उसमें हम लगभग दो से तीन टेबलस्पून Mustard oil लेंगे। अब हम इसमें पनीर क्यूब्स को लाइट गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। इसमें तकरीबन आपको एक से दो मिनट का समय लगेगा। हमें ऐसा कलर आने तक पनीर को फ्राई करना है, हमें बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है पनीर को। अब हम एक प्लेट में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। पनीर को फ्राई करने के बाद लगभग एक टेबलस्पून ऑयल बचा हुआ है कढ़ाई में, हम उसमें एक टेबलस्पून ऑयल और ऐड करेंगे। ऑयल को हम मीडियम हीट करेंगे और अब हम इसमें दो इलायची और एक इंच लंबी दालचीनी का तड़का लगाएंगे, जिसको हमने क्रशर में क्रश कर लिया है। इसको हम कुछ टाइम सौटे करेंगे जब तक इसमें से इसकी स्मेल ना आने लगे। अब हम इसमें आधा टेबलस्पून साबुत ज़ीरा ऐड करेंगे। ज़ीरा को स्प्लिटर होने देंगे और अब हरी मिर्चों को भी ऐड करेंगे और कुछ सेकंड सौटे करेंगे। अब हम इसमें चॉप किए हुए प्याज और क्रश किए हुए अदरक लहसुन को भी ऐड कर देंगे। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट बनाकर भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। प्याज को हमें लाइट गोल्डन कलर आने तक भुनना है। प्याज जैसे ही ट्रांसल्यूसेंट हो जाए हम उसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। प्याज हमारे लाइट गोल्डन कलर के हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, one and half tablespoon धनिया पाउडर ऐड करेंगे, one by four tablespoon red chilli powder, half tablespoon garam masala powder और one by four tablespoon जीरा पाउडर। इनको हम मिक्स करेंगे। मसाले हमारे पाउडर फॉर्म में हैं, इसलिए बहुत जल्दी पक जाएंगे, इसलिए हमें इनको कुछ सेकंड तक ही मिक्स करना है।
मसाले हमारे पक चुके हैं। अब हम इसमें चॉप किया हुआ टमाटर ऐड कर देंगे। और इस टाइम पे आप गैस की फ्लेम लो टू मीडियम कर लीजिए और टमाटरों को आप इस तरीके से मैश करने की कोशिश करिए। टमाटर हमारे 80% मैश हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें चॉप किया हुआ पालक ऐड कर देंगे और पालक ऐड करने के बाद आप गैस की फ्लेम लो कर लीजिए। इनको हम मिक्स करेंगे। हमने पालक को बाकी मसालों के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम लो फ्लेम पे एक मिनट के लिए लिड लगाकर रहने देंगे ताकि पालक सॉफ्ट हो जाए। एक मिनट बाद हम चेक कर रहे हैं और अब आप देख सकते हैं कि पालक अपने मांस से काफ़ी कम हो गया है और इसने बहुत ही अच्छे अमाउंट में पानी भी निकाला है। अब जब पालक हमारा सॉफ्ट हो गया है तो हम इसको इस तरीके से स्पैचुला की सहायता से मैश करेंगे ताकि जितना भी पॉसिबल हो ये मैश हो जाए और इसकी ग्रेवी अच्छी बने। ये प्रोसेस लगभग आपको एक मिनट तक कंटिन्यू करना है अच्छी ग्रेवी बनाने के लिए। इस तरीके से आप मैश करते रहिए। पालक को हमने पूरी तरीके से मैश कर लिया है स्पैचुला की सहायता से। इसमें तकरीबन हमें एक मिनट का समय लगा है और जो शुरुआत में पालक ने पानी निकाला था वो भी मैश होने के दौरान इसने एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम इसमें फ्राई किए हुए पनीर क्यूब्स को भी ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी का अमाउंट हम कम रखेंगे क्योंकि पालक पनीर की ग्रेवी पतली बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती है। पालक पनीर की ग्रेवी मीडियम टू थिक अच्छी लगती है। और पानी ऐड करने के बाद आप गैस की फ्लेम मीडियम कर लीजिए। हमने टोटल आधा बाउल पानी इसमें ऐड किया है। अब हम इसको एक बॉयल आने देंगे और ढक देंगे। अब हम एक मिनट बाद चेक करेंगे इसको। एक मिनट बाद हम चेक कर रहे हैं और अब आप देख सकते हैं कि पालक पनीर में बहुत ही अच्छा खासा उबाल आ चुका है और जो हमने पानी ऐड किया था वो मसालों के साथ और पालक के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से कंबाइन हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो लीजिए, हमारी पालक पनीर सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसको एक बार ज़रूर बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नई और टेस्टी रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching this video.